11 जुलाई 200 जन सेंख्या दिवस वर्ड पोपुलेशन डे 11 जुलाई तो दोस्तों हर साल 200 जन सेंख्या दिवस जो है लोगों को पूरे विश्व में बढ़े जन सेंख्या वसी जगरोग करने केुद्ढ दिश्था प्रृत्bene 11 जुलाई क्युछ स्मना जाता हैं जितने विए हैं विश्व में उसमें से सभी लोगों को विश्व में जो बढ़ रही है। उसी को लेकर के जगरू करने के सबर्ग Quan तो इसके कारण बहुत सारे चीजें बदल रही है इसी को लेकर की लोगों में जागरुपता फैलाना है यहां पर देखते हैं साथ ही लोगों में जन संख्या मुद्दों के समाधान और इससे किस पर कर बचा जाए इस पर भी जनकर बदन करना है तो यहां पर जन संख्या दिवस मना जाता है उसमें से जन संख्या जो बढ़ रही है उसमें उसका मुद्दा क्या का है जिसको हम लोगों को समाधान करने क्या हो सकता है यो सबसारी जनकारी यह सबसारी जनकारीте को देखते हुए इस बारे में भी जनकारी प्रदान करना उधाद कूछ 1989 में संगतराश्ट भीकास कारीकरम की गवर्निंग कांसिल द्वारा की गई थी और पहली बार यह दीवस 11 जुलाई 1990 को मनाया गया था तो दोस्तों यह जो दीवस है वर्ल्ड पॉपलेशन डे इसको मनाने के लिए जो है स्थापना किया गया था 1989 में जो कि संगतराश्ट भीकास कारीकरम के गवर्निंग कांसिल द्वारा किया गया था और इसको जो है पहली बार मनाया गया वह 11 जुलाई 1990 को मनाया गया है अब बात करते हैं हम लोग थीम को जो की भेरी भेरी इंपोर्टेंट है तो इस वर्स का थीम क्या है इसको भी हम ल एट बिलियन ओफ ऐस एफ फिचर वर्स्टिंग विद प्रोमिस एंड फोटेंशियल तो यह इस वर्स का थीम यह इंग्लिस में दिया हुआ है यह आप लोग ध्यान रखेंगे इसको हम लोग हिंदी में कहेंगे एक ऐसी दुनिया के कलपना करना जहां हम सभी से आठ अरब लोगों को भविश से आसाओं और संभावनाओं से भर पूर हो तो यह इस वर्सकति में हम लोग देख रहे हैं कि आठ अरब यहां पर विश्व की आबादी हो चुकी है यहां कि एट बिलियन आबादी हो चुकी है किस परकार से यहां जमसें का बढ़ यह पूरे प्रिथि बर्स्टिंग वीद प्रोमिस एंड पोटेंशिल यह अब ध्यान रखेंगे एक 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 दुनिया के कलपना करना जहां हम सभी से आठ और लोगों का भविश से आसाओं और संभावनाओं से भर पूर है तो आठ बिलियन का जन सेंख्या हो चुका है और जन सेंख्या के विस को ध्यान में आही रहा होगा तो यह इस वर्स का थीम है अब हमनों बात करते हैं इसमें कुछ और जानकारी को तो यहां पर दिया हुआ है UNFPA United Nations Population Funds की और से भी एक थीम दिया गया है तो इसको क्या है तो लेंगे से मानता की सक्ति को उजाकर करना तो यहां UNFPA के द्वार करने के लिए महिलाओं और लड़कियों की आवाज को उपर ठाना तो यहां इसके द्वारा दिया गया थीम है अब बात करते हैं हम लोग पिछले साल का थीम यानिकी 2022 का थीम क्या था तो एट बिलियन की दुनिया सभी के लिए एक लचिला भाई से की और यहां पिछले साल का थीम यानिकी 2023 का थीम जो कि मैंने आप लोगों को पता दिया जो यहां बहुत है तो देख रहे हैं आप लोग की आट विलियन का यहां पर पोपुलेशन हो गया है पुरा प्रिथिवी में तो यह बहुत ही जाता है चिंता की बात है यहां पर इससे बहुत सारी चीजों की परिशानी होने की संभावना और बढ़ती जा रही है तो आप लोग धियान रखेंगे इन सारी चीजों को जो कि मैंने आप लोगों को वर् कि आप लोगों को बतालिया है